भाई और बेहनों मैं आप सभी का भारत भारत के प्रधानमंत्री और भारत के ग्रूमंत्रा लेकियों से रदय से स्वागत करता हूं सहरी भुकम सर्च और बचा विशय पर संगाई सहयोग संगठन के देशों के संयुक्त अभियाज के उद्गाटन में आप सब के बीच मौझूद होकर मुझे बहुत खुसी और हर्स होड़ा है यह इस विशय पर एक वर्स से अधिक की बादचीत और हमारे देशों के बीच के सहयोग का परिणाम है बारत बहु आयामी राधनितिक सुरक्सा आर्थिक सबंदी विशयों पर परसपर बादचीत को बड़ावा देने में सांगाई सहयोग संगठन संगाई सहयोग संगठन से जुड़ा हुआ है दोजार पांच से बारत परिवत्सक देश के रूप में एहम भूमी का निभाता रहा है और 2017 की सत्तरवी सिखर बैठक में इस संगठन के विस्तार की प्रक्रिया के एक महत्वपूर्ण चरण के तहत भारत स्यों का पूर्ण सदस्य बना SEO के इस समय दुनिया का सायद सबसे बड़ा खेत्रिय संगठन हुगा SEO की वैस्वीक जनसक्या का 40% वैस्वीक GDP का लगबग 20% और विश्व के कुल भूबाग का लगबग 22% का पतिमिल्टों करता है आज SEO एक आंतराश्य संगठन के रूप में विक्सित हुआ है SEO ने सभी सदस्य दिशे के साथ सयोग में सामन जैस्य बिठाने के लिए एक उत्कुरूष मंच मतलब की प्लेट्वर्म मुहया कराया है भारत के प्रधान मंत्री शिमान नरेंद्र मोदी जी ने कर्गीस्तान की राजनीती में रादानी बिस्केक में SEO के उन्नीस विसमिलन को संबदीत करते हुए साजाक शेत्र में संपर्कों और बहतर करने की जड़ुएत पर बल दिया था संपर्धान मंत्री नरेंद्र मोदी जी ने SEO सदस्यों के लिए शेक्षेत्रों में सहयोग के लिए हेल्थ का मंत्र दिया था यह स्वास्त अर्थवेवस्ता, वैकलपिक उर्जा, साहित्य, आतांकवाद की रोगदाम और मानुए सहयोग यह मुद्धों पर आपसी सहयोग को मद्बूत बनाने का अहवान स्री नरेंद्र मोदी जी में किया था आज का यह सहयोग तभ्यास हेल्थ के मंत्र में जो अन्तिम एच है उसका प्रतिनी दित्यों करता है माने मानुए सहयोग की दिता में एक महतोपूंट कदम है मैं आज दुनिया के सबसे बड़े लोक्तंत्र भारत के सभी नागरिकों की और से SEO के सभी सहयोगी देश करजाकिस्तान, चाइना, करगीज रिपब्लिक, इसलामिक रिपब्लिक और पाकिस्तान, रस्यन फेडरेशन और the Republic of करजाकिस्तान और रिपब्लिक अफ उब्जगिगिस्तान के प्रतिनिदियों का स्वागत करता हूँ अगस्त दोजार सत्रा में स्यों के भारत में सामिल होने के बाद मेरे सहयोगी अभी देश के रक्सामंत्री और उस वक्ते घूमंत्री जिने आपास पीतियों की रोगदाम और उनके बागो के प्रमुखों की नौवी बैठक में बाग लिया था इस बैठक में हमने ये प्रस्ताव किया था कि भारत सहरी बुकम सर्च और बचाव विशय पर एक संयुक्त अभ्यास आयोजित कर सकता है हमारे प्रस्ताव का सभी स्यों के राष्ट्रों ने दिल से स्वागत कि और मुझे जानकर खुसी हो रही है कि संयुक्त अभ्यास का ये विचार आज साकार होने जा रहा है मैं इस कारेक्रम के आयोजन के सभी स्यों देशों का उनके द्वारा दिखाए गई जोस और उनकी प्रतिबद्दता के लिए धनिवाद देना चाहूंगा मुझे बता गया कि नवेंबर में एक तारंबिक बैठक की गई थी जिसके बाद इस और फरवरी के सुरू में संयुक्त अभ्यास नियंद्रन सबंदी बैठक की गई मैं जानता हूँ कि ये दोनों बैठक दोस्ती की भावना और उदेश्य के साथ हुई जहां हमने इस अभ्यास के सुगम आयोजन के लिए संयुक्त रुप से एक व्यापक एजंडा तैयार किया था सहयोग की ये भावना इस संयुक्त अभ्यास की सफलता और इसके बाद की कारवाई के लिए सुप संकेत है एस्टियो के नए सदस्ते के रुप में भारत इस अभ्यास के लिए आप सब के समर्थन और सहयोग को देखतर बहुत खूर से मित्रो ये अभ्यास हमारे देशों में आपडा प्रतिरोधिक शमता का निर्मान करने के लिए की दिशा में एक महतोपुन कदम होगा वर्ष 1996 से वर्ष 2015 की अवधी के दोरान एस्टियो देशों में प्राकुरूतिक आपडाओ से लगभग तीन लाख लोगों की जान गई है इसमें से दो लाग से अधित लोगों की जान भुकम से गई है जो S.C.O. देशों में आपदा से होने वाली मौतों का दो तिहाई हिस्टा है इसलिए भुकम के खत्रे से निपटना S.C.O. देशों के लिए बहुती महतपुन और तूनती पून मुद्दा है इस पुष्ट क्यों होगा भुकम के बात की काड़वाई में समन्वय करने के लिए अंतराश्च्टिय स्तर पर्मानेक्द तप्राप्त प्रक्रिययों को समद्ने मैं आतिरिक उसके कतिभागे टीम no the El di उस समय निजी जानकारी और मित्रता होने में भी से भी हमें मदद मिलेगी। जब उन्हें आपडा की सीपी से निपटने के लिए मिलकर कारवाई करनी होगी उस वक्त एसाजा अभ्यास बहुत काम आएगा। आपडा के खत्रे से निपटने में हमारी संयुक्त कारवाई के व्यापक प्रभाव भी होंगे। लगबक 40% मानाव आबादी हमारे देशों में रहती है। हम सबसे तेजी से बढ़ रही और थव्योस्ता का प्रतिमिद्धों करते हैं। कदी हम आपडाओ और आपास सिक्यों के प्रभाव को रोकने और कम करने में सफल हो पाते हैं। तो विश्वस्तर पर भी इसके बहुत लाब होंगे। आपडाओ से होने वाली हानी को कम करने से संब्धित किसी भी वैस्विक्स लक्स को में निर्धारित हो अत्वा थाई विकास के लक्सों में निर्धारित हो। 2030 तक तब तक पुरा नहीं किया जा सकता जब तक कि उन्हें SCO देशों द्वरा हासिल नहीं किया जा सकता। अता इस सेत्र में आंतराश्टी सयोग हम सब के लिए महतपूर्ण है। भारत में हम आपडाओं से होने वाली मौतों की संख्याम में कमी करने और अन्य नुक्सानों को कम करने की दिशाने में समन्वईद प्रयास कर रहे हैं। हाल के दिनों में खेलिन, खुद्धूद और फोनी जैसे तीन बड़े चक्रावारताओं से प्रभावी तरीके से निपटना एक दसक से अधिक समय के दोरान नितिगत पहलो पूर्व चेतावनी प्रनालियों के सुद्रडिकरन, पहले से तैयारियां, प्रसिक्षन और समता विकास का सिधा परिनाम है, चक्रवाद फोनी के दोरान केवल 74 विक्तियों की मृत्य हुई, जबकि 1999 में आए अकेले ओडिसा सुपर साइकलोन में लगबग 10 हजार से ज्यादा लोगों की मृत्य हुई थी, दूसरे सब्दों में एक दसक से थोड़े अधिक समय में हमने हो में होने वाली मोतों की संख्या के एक प्रतिसत से भी कम पर लाने में सफल हुए हैं, हमारी राष्टिय आपडा प्रबंदन योदना 2016 में लौच हुई थी, भारत के सभी 28 राज्य और 9 केंदर साश्रीत प्रदेशों और 90 प्रतिसत जिलों ने अपनी आपडा प्रबंदन योदनाओं को पूरी कर लिए हैं, आपडा प्रबंदन में निजिक शित्रों के संचाधन, क्षमता की भी उप्योगिता के प्रावदान से इसमें निजिक शित्र की सहभाईतिता को भी सुनिस्चित यागाया हैं, इससे हम प्रक्रिया सबंदी मुद्दों का निराकरण कर राश्ट्र और स्थानिय स्तरपल आपडा प्रतिरोधी प्रबंदों में सुधार हुआ है, अब हमने इस राश्ट्री योदना में संसोधन करने की भी प्रक्रिया पूरी कली हैं, और अब हम ऐसी संसोधित राश्ट्री योदना लेकर आएंगे, जिसमें नकेवल आपडा चोखिम म्यूनिकरन के सबंदित चैंड़ेई फ्रेमवर्क पर बलकि स्थाई विकास के लक्षो और जलवायू सबंदी करारों पर भी हमने विचार किया हुआ होगा, भारत में हम ना केवल मौतों की संख्या को कम करने में सफल रहे हैं, बलकि हम आपडा प्रतिरोधी अव अवसं रचना पर भी ध्यान केंद्रिक कर रहे हैं, भारत आपडा प्रतिरोधी अवसं रचना सबंदी संगठन की अगवाई कर रहा है, जो बहु आपडा उंगमुखी होगा और इससे हमें संपती और अवसं रचना को होने वाले नुकसानों को कम करने में मदद मिलेगी, हाल ही में मानिय प्रधानमंत्री जी ने नियू यूर्क में यूएन क्लाइमेट समिट के दोरान इस कोईलेशन को लॉंच किया था, आपडा प्रतिरोधी अवसं रचना संबंदी इस वैस्विक संगठन के विकास तिल और विक्षित देशों, छोटी और बड़ी अर्थव जयोस्ता हो वाले देशों, अवसं रचना विकास की प्रारंबिक और एडवांस ट्रेजों में चलने वाले देशों, तथा ऐसे देश जिनको सामान्य और अधिक आपडा का खत्रा है, इनकी चिंताओं का निवारन होगा। के अंतरगत, हानी को कम करने के निजधारित लक्षों को, स्थाई विकास के लक्षों को हासिल किया जा सकेगा। इससे जलवायू परिवर्तन से अनुकुलन में भी बहुत स्वफलता मिलेगी। चन्मानित किया जाएगा और उनका उस्ताव बढ़ाये जाएगा। आंतराश्तिय स्तर पर प्रभावी रुप से संयुक्त पहल की है। पुनन निर्मान में दिर्गकालिक जोखम समन और शमता निर्मान की स्तोष एक महतवपों प्रयोक था। आवास के लिए ओनर डिवन डिकंस्रक्शन फोग्राम सबसे पहले घुजरात में लागू किया गया था। महासागर में आई सुनामी के बाद अनेक देशोद्वरा अपनाया गया। तथा 2015 में नेपाल में आये भुकम के बाद नेपाल में भी इसको अपनाया। आज ओनर डिवन डिकंस्रक्शन पोग्राम आपदा के बाद आवास निर्मान के लिए एक वैस्त्रीक सर्व पर फिकार्य मोडल बन गया है। हमने सित्यमबर 2014 में जम्मु कस्मिर में आई विनासकारी बाद के बाद मानिय प्रधान मंत्री जिने रहत और पुनवर्शन उपायों की घोशना के अंतरकत दो लाग से अधिक प्रभावित परिवारों को लाब भोग्यों के खाते में डायेक्ट बेनिफिट ट्रांसपर क के माध्यम से वित्तिय सहायचा प्रधान की जिस्ते जिनके मकान में बाड़ शर्तिगर्थ हो गए थे हमने दूसरे प्रभावित देशों में आपडा के समय चलाये जाने वाले अभ्यानों के लिए अपना राश्री आपडा मोचन बल बेजा है नेपाल में 25 एपरिल 2015 को आ देशनल प्रानिंग कमिशन नेपाल के अनुसार कूल 8,790 लोगों की मुक्ति हुई और 22,300 लोग घायल हुए तथा 8 मिलियन से अधित लोग प्रभावित हुए थे भारत सरका ने तटकाल NDRF सेना की टीम में रहत सामगरी और भारती वावी सेना की फ्लाइटे भेज कर भा भुकम के 6 घंटे के भीतर नेपाल की सहायता में वहाँ पहुचा था भारत सरका ने प्रभावित शित्रों में बचाव राहत और पुनर निर्मान कारियों में नेपाल को सभी प्रकार की सहायता प्रदान करने के लिए ओपरेशन महित्री शुरू किया हमने लगबग 380 करो रुपे के मुल्य के लगबग 14,000 मेट्रिक ट्रंदाहत सामगरेगी भीजी थी पुनर निर्मान और पुनर वर्सन के प्रयासों के महत्व को देखते हुए है भारत सरकान इस प्रवजन के लिए एक बिलियन अमेरिकी डॉलर की सहायता की गोशना की थी हमने पुनर निर्मा सफल तक पुर्वक किया है हमने साउथ एसिया जियो स्टेशनरी कॉम्निकेशन सेटेलाइट लॉंच किया है जिससे दक्सिन एस देशों में संचार मौसम की भविसेवानी आदी में बहुत तुधार होने की संभावना है हम एक वैस्विक आपदा प्रतिरोधी अवसंरतना संगठन लॉंच करने में भागिदार देशो और प्रमुक स्ट्रेक होल्डर के साथ मिलकर काम कर रहे हैं इस उद्यश को हासिल करने के लिए हमने दो आंतराश्य कार्यसाला आयोजित की है पहली जनवरी 2018 में और दूसरी इसवर्थ मार्च में हम स्टी ओग प्रेमवर्क के साथ आपदा जोखिन प्रबंदन में सहयोग करने के लिए भी इसी प्रतिबद्धता और जोज के साथ काम करेंगे मैं ऐसा करता हूं कि सहयोग अभ्याद के बाद हमारे देशों के बीच आपदा जोखिन प्रबंदन के खित्र में अधिक सहयोग को प्रयास किये जाएंगे एसी पहलो से हमें निरंतर एक दूसरे से कुछ सिखेंगे, नए तोर तरीके विक्सित होंगे और हम इक सित्र में आगे बढ़ेंगे ताकि हम अपने लिए और आने वाली प्रिजों के लिए अपिक्सा कुद अधित सुरक्षित विश्व का नेमान कर सके। मैं चफल अभ्यास के लिए आप सब को बहुत-बहुत सुपकामनाई देता हूं और साथ में ही मेरे गुरूराज्य फिट स्याच्य अप इनिटी को देखने के लिए अगर आपका टाइम परमिट करता है तो आप लोगों को आमन प्रिज भी करता हूं मैं आसा करता हूं कि आप दोस्ती की भावना के साथ एक्यासिक सहर दिल्ली आगरा की सहर करने के लिए भी कुछ समय जरूर निकाले फिर से एक बार आप सभी को बहुत-बहुत सुपकामनाई देकर मेरी बात को मैं समाब करता हूं